Hey guys welcome back to my channel love is life और आप सुननी चारे है वाज प्यार यान अफरत guys and guys बहुत दिनों से story upload नहीं हो रही है so मैं कर से continue start कर रही हूँ so ए आज मेरा second episode प्यार यान अफरत कर मैं update story योटूब पे upload कर दूंगी so guys promise तो नहीं but try मैं करूंगी कि तीरी story upload हो so guys चली हम this story के तरह पढ़ते हैं लेकिन first of all हम चलते है previous part के और क्योंकि यार mind से तो चला गया होगा ना story में आखिरकार हुआ क्या है चला guys कोई ना हम बताते हैं आपो आखिरकार story में हुआ क्या था so story के previous part में हुआ कुछ ऐसा था कि हमारी Lisa और अराधना तो जाते हैं भी के बारिस में बारिस में तो जाते हैं और दैनली के कार भी क्या हो जाते हैं खराब हो जाते हैं कार के खराब होने पे दो लोगी भी बैटे रहते हैं दैनली जो हमारी Lisa रहती हो तो कार ठीक कर लेती हैं लेकिन उसके वज़से से पुरी पूड़ी जो है पानी से हाई पानी से भी होती है जिससे उसका पूड़ी बहुत अच्छी से मतलब निखर रहा होता है सो उसे घुलगी की देख रही होती है Lisa को अरा ठीक सो इसे भी छो जाता है इनकी बीचे प्यारा से क्यूट सा मुमेंट जिसमें इन दोनों ने एक दूसरे को इस कदर जाहा इस कदर प्यार किया कि क्या ही गए प्यार का हद्दी नहीं था सु अब इस स्टोरी में चलते हैं आगे कि तरह इस स्टोरी में जैस्ट किये दोनों आओं होता है एक दूसरे को हग करके लेटे रहते हैं लेकिन इन दोनों की हाथ जो है भी पे काबू रहते हैं एक दूसरे की बोड़ी को बिन तहर टच कर रहे होते हैं इनका बोड़ी तो बस बोलते हैं भाई बस और लेकिन इनकी हाथे इनका दिल नहीं मान रहा होता है कि बस मुझे तो और करने हैं इसका दिल ये कहरा होता है लेकिन बहिए इनसान को तो एक रेश्ट भी चाहिए होता है तो ये दोनों एक दुसे को खे रहते हैं इन दोनों के बीच बेलकुल भी बात नहीं होती है ये रेसे बेमी से limous ip लेते हैं और एक दूसरे को टच किरी एक दूसरी को present हो नहीं दामसुश कर रहे होते हैं जो इनकी पीजो लिए। और प्यारा हुआ रहते हैं कि और आजेयों और ज्छी से प्हेंड करें अरहजिए आपने स्थरकफ़ को याद करती है तो वह स्थरमा जाती है क्योंकि अराद्या ने तो इसका किया था तैमूर जब हो सुचती है कि मैं नहीं किस तरीके से किस किया बागल हो गया ऐसे हो मन ही मन सूच रही होती है दूसरे तरफ प्रीसा इन सबी चीजों से बेख़वर इस ऐसास को अपने अंदर लेती है और दिल में लेती है और चीजों को समयठ के रहती है इस क्यूट से मॉम्में को पने दिल में कौनि पे चुपा के रहती है और दूसरी तरफ जो हमारे घ्म सा होती है सुरी गाइज मैंना बुल गए इस वाफों को याद आजाए तो कमेंट कर दीजाएगा हमारी अराथ्या के बारे में फूल डिटेर निकाल कि लिसा का वेट करे होते हैं लिसा के घर पे लेकिन लिसा अभी तक आई नहीं रहती थोड़ा सा परिशान भी हो चाती है कि लिसा अभी तक आई क्यूने है उपर से बारिश पहुंँ तेज हो रहा होता है और लिसा के नंबर पे कॉल करती है तो लिसा का नंबर तो बंद बता रहा होता है तो इस चक्कर मुने से पहुंँ ज़्यादा गुस्सा आता है और दूसरी तरह हमारी प्रीमी का जिसका दिल दूटा चाता है हमारी नित्या उधार वो अपना दुख्डा रो रही होती है क्या खिर मैंने से कुण सी कल्दी की है जिसकी सजा मुझे अभी तक मिली है बस मैं अब उसके पास वापस नहीं जानती है अब बस मुझे हट करना जानती है दूसरे का तो प्यार देखती है लेकिन इसका प्यार उसे नजर नहीं आता है बस हो गया मुझे बस अब आपके पास बिलकु को नहीं आना जोब हो जाए और आप मेरे पास आने की कोसिस भी करोगी तो मैं आपके पास निगाव दिए ऐसे बोल कि जो नित्या रहती है वो अपने बैट पे सो जाती है और अपनी ख्यालों में खो जाती है अह यह दर हमारी अराध्या और ली सब एक दूसरे में गुम निती अपने में गुम सबी एक दूसरे में इस तरीके से उलज गये थे कि वो कड़ी सुलजने को तैयार नीठी एक कड़ी सुलज भी रही थी लेकिन दूसरी कड़ी उलज रही होती है जो निद्धी रहती है वो लीशा की रूम में रहे कर वो सोचने लगी आखिरकार निद्धी ने ऐसा क्या क्यों बोला कि हर चीज मेरे वरज़े से हो रहा है आखिर मैंने ऐसा क्या गल्टी किया है कि वो यह सब जादी है इसको अपने माइन से मैं हटाती हूँ हटाना चाहिए क्योंकि यह सब मैं सोचूंगी तो मैं खुद पागल हो जाओंगी और वो इनसान चाहता है मैं पागल हो जाओंगी वैसे कभी होनी ने दोनी ऐसे जो है निद्धी सोच रही होती है अखिर ऐसा क्या हुआ रहता है निद्धी और नित्या के बीच जो कि उनकी रिलेशन में इतने सारे दरारे पढ़ जाती है गाइस इस्टोरी आपको समझने के लिए पर इस पाट को सुनना पड़ेगा दैन इन दोनों के बीच का यह रिलेशन इस तरीके से दरार पढ़ जाती है कि यह दोनों और दुसरे को अब समझ की नहीं पा रहे है एक दुसरे की फीलिंग को अब समझने रहे होते है कि आं खिर रहे है इदेर नित्या अपने दुख में अपने प्यांस से दुर मौनिगे वह हर एक नमुठ किन कोसिस कर रही होती है कि नीधी को समझा है। लेकिन नीधी यह कैसे इंसान रहती है कि कि उसके समझ नहीं आहा हूता है। अब दूसरी द्रव बारिष थंग जाने पर जो लिसा रहती है। तो थोड़ा से समझा जाता है कि वारीज थम गई है रुख गई है तो में जाना चाहिए लेकिन वो अराध्या को छोड़ा ने चाहती थी क्योंकि अराध्या ने उसे बहुत टाइडली हगए रखा था तो वो चाहती नहीं थी कि वो अराध्या से दोश जा इसलिए उसे गाड़ी के गुजरने पर एक फॉन बस्त है जिससे वो दोनों पूस में आ जाती है तो लीशा जो है थोड़ा सा उसको पर से अपने की कोसिस करती है लेकिन उसे को पर फिर से गिर जाती है तो वो दे और सॉरी एक्टली तो अराध्या बोलती है आधिक हमें चलना चाहिए फारिस भी थम गही थम लिए है तो अराध्या के वासं की लीशा होता है हाह हाह जोलुए चलते हैं हुआ कैसे हैं किस तरीके से हुआ एक दुसरी को तेक और फिर से अपने मूँ मूड ले देदे और उसके पाद जो वहारा जह बन Cont ek घेले ऐडने मेरतिश कार से वार बहुंसे इस सब duplicate Enjoyalley लिसारे बहुत जदवा खूस रहती है। उसकी फीज अलग तरीके से गलोग अधे हैं। उसमें अच्छी देखरी होती है। लिसारे जाती है और अपना फीज बारी बारी सुरी होती है। लिक्ना खास है। तो वह थोड़े थोड़े से पारिस की बूंदे पर परते थी तो लीसा की पूदर – पूंद हम थो खाते थी मतल dit समझ सबाए है कि वह बारिस के इंचुऑ है कर रही से तब एक होणे कार आता है और पीछे तुन करते हैं और बोलते हैं हे आप तो लिशय बोलते है एक्टली मेरी कार खराब हो चुकी है तो कि आप मुझे जोड़ सकते हो तो बंदा बोलता है यस जरूर क्यों नहीं आप बोलो तो आपके घर तक छोड़ दूंगा को इस्यू नहीं आपको घर कहा है तो ल सब्सक्रावार प्राइब करेंडिया और जरू今天 जो सब्सक्रावे सब्सक्राइब काई मतुमगए तो बीचाने काई को सब्सक्राइब को शोड़ दो नहीं हम कोई नियुक आप लिएग तो सब्सक्राइब करों करदा है नो प्रण बोलते हैं प्LISS थोड़ दीग आये हम और अराद्या को बोलते है चलो कार मिन गया, सुमें लिफ्ट मिन गया, तो हमें चलना चाहिए तो ये बात सुनके अराद्या भी लिसा के सान पेचे पीचे पीचे जहने लगती है मों लडगी तो देखते हैं बोलते है으니까, आ आए बैट चाहिए हम पिखते हैं तो लड़के जो है लिसा को इंटेस्त करने की बहुत जड़ा होता है कि वो देखने में तो बहुत ज़्यादा खुबसूरत रहती हैं, तो लोग ट्राइ मार रहे होते हैं, लेकिन उन दोनों के उपर उसके बातों का कुछ भी मतलब फर्क ही नहीं पड़ता है, और वो लोग उसके बातों बहुतना धान नहीं देते हुए, सेधा चुप चाप ज कुछ बात ही करने करने दो न है, क्यूंकि अराध्या West भी कहний है, आप लुदेना नाम भी तो बताईए हमारे साथ आ जा अरे वे सफर में लिप्ट तो दे रहें, तो नाम, एक बार बताने में हर्जी क्या एताए, तो उसके उसके साथ जो लड़का रहता है बहरे हम भी हम लाम बताता है, भोलता है, हाई मेरा नम सौरिया है. तो लड़का हस्ते हुए उनके तॉरा हैंसेकरते हैं, यहां हुरा Correct कर कि लड़का समझ आग यानला हramble सेड़ करने का समय का मुह नहीं है। सब्सक्राइब करने में. कि उस से तूर हो जाता है. बोलता है, ओहु, सॉरी, I think आपको पसंद नहीं है, हेंड सेक्ड करने में तो जो लिसा रहती है वो अपना सर हां में हिलाती है तभी जो ड्राइविंग कर रहा होता है, तभी वो लड़का बोलता है हाई, मेरा नाम है समीर और हाँ, हेंड सेक्ड में कोई इशू नहीं है हेंड सक हेंड सक नहीं करना चाहते हो तो नाम ही बता दो इसमें क्या जाता है तो लीशा अपना सार हां में हिलाती है और अपना नाम बता देती है मेरा नाम लीशा है और यह रात्या है तो बोलती है ओ तो लड़का बोलता है ओ तो आप दोनों यहां किसी काम से आयते हैं तो बीच में हमारा जो कार है वो खराब हो गया तो हम वहीं पर रुकी थे और पारिस के रुखने का वेट कर रहे थे जब बारी शुक है तो आप लोगे कार दिखाए दी सो आप लोगे लिप्ट मांगे तो लड़का बोलता है ओ कि अच्छी बात है वैस कुछी टाइम के सफर के बाद जो लिशा अराध्या और सौरिया स्व्रमीर रहते हैं अपने सफर मंचल के पास पहुंच जाते हैं वह एक बड़ा सा आफिस ता उसके बाहर पहुंच जाते हैं तो जो सौरिया रहता हो हस्ते रहे बुलता है आप लोग इस टैम्ड़ आफि और बलता है तो क्या आप लोग इसी office में काम करते हो तो और आथ हो लिश्वा से में अबरा सर हां में हिलाता है तो इसके बा смотр'd है मैंने सुना है कि जाने माने office में इसे एक है मैंस क्या नाम है जार उसका ऐसे बॉलकर सोचने लगते हैं तो बोलते हैं ओम जो भी हो यार लीसा उसकी बात सुनी रही होती है तब ही वह कार से नीश उदर जाती है और बोलती है थैंकियू सुभाच आप लोग आप लोगों ने हम यहाप पी छोनी दिया इसके लिए थैंक्यू तो दोनों हस्ते हो बोलता है किसी की हेल्प करने में कोई लॉच ही नहीं है वैसे लीसाजी कभी हमसे भी मतला है कभी अप फ्री हो तो हमसे मिलिये बात करिये अच्छा लगा है अच्छा लगेंगा प्रैंड भी बन सकते हैं कि वो अपने पॉकिट से एक कार्ड निकालता है उसके तरफ देते हुए बोलता है यह मेरा कार्ट है अब इसमें मेरा नंबर भी है तो आप जपदी फ्री रहोंगे तो एक काल कर लेना है वह एक्टली वह कार्ड जो है बिजनस कार्ड रहता है जो अब हंदसान रहे हैं उसक पास एक business card रहता है जिसे वो किसी को भी offer दे सकता है कुछ भी दे सकता है तो उसके पास भी business card था तो लिसा इस चिछ को पास सोचते हैं बोलते हैं ऐसे बोलके वो अराध्या की तरब दिखती है अराध्या भी कार से उतर चुकी रहती है तो वो बंदे जो हैं दोनों वहाँ से चले जाते हैं और लिसा और अराध्या वहाँ से कार लेकर वहाँ से दोनों भी चले जाते हैं लिसा पहले तो अराध्या को छोड़ देती है इस बच उन दुनों के बिच बिल्कुल बात नहीं होती है एकम दोनों के बीच एकदम साल नेट एकदम सॉनाटा जैसे कोई अन्धेरी रात में सभी सो जाते है ना पनी घर만 को पहत पर कोई पे छोड़ने के बाद, लीसा अपने घर की तरफ बर्स आती है अपने घर में जाती है, और कार को रखते है और उसके फेस पे अचानक से की स्माइल आती है और स्माइल करी रही होती है तबी उसकी मैट पुछती है क्या होगा मैम इतना स्माइल तो वो बोलती है नहीं कुछ नहीं क्यों इसमाइल नहीं कर सकती है ऐसे थोड़ा वो गुस्से से बोलती है तो वो बोलते हैं नो मैम, आप इतने टाइम के बाद इसमाइल कर रहे हूं, वो भी ऐसी, तो बोलते हैं, ओके, ओके, मेरे कॉपी बनाओ, और मेरे रूम पर लागी छोड़ दो, तो मैम बोलते हैं, एक्चली मैम, वो नेधी मैम आई हैं आप से मिनने के लिए, तो ये चीज वो स्टो में बोलते हैं, लेकिन लिश्ट सुन लेते हैं, बोलते हैं, क्या, नेधी मुझसे मिनने, कब, कब की आई है, तो बोलते हैं, वो तो दोपहर की यहाँ पर आ चुकी है, मैं, मतलब, आपके पास बहुत बार कॉल भी मिलाया, बट आपका कॉल, सुरी, आपका मुबैल तो बन बता रहा था, तो लिसा बोलते हैं, ओ, सिट, ऐसे बोलते हैं, अंदर की तरह भागने लगते हैं, अंदर देखती हैं, तो वो सच में, नेधी वहां पर बैट कर, लिसा का वीट कर रही होती है, और उसके फेस पर कोई भी, एक्सन नहीं रहता, वो किसी चीज़ के बारे हम सूच रही होत ऐसे बोलके, लिसा जो है, चुप-चप, नेधी के पास चली जाती है, और उसके सोल्डर पे हाथ रखती है, सोल्डर पे हाथ रखती है, जो नेधी रहती है, वो भोश में आ जाती है, वो बोलती है, ओ, लिसा तुम इतनी लेट कहा थी, तो लिसा बोलती है, वो एक्चली म बाहर थी आई अराध्या के साथ किसी काम से गए थे तो काम फिनिश हुआ है और हम आ रहे थे लेकिन बारिश हो रही थी ना इसलिए हम फस गए थे मेरी कार भी खराब हो गए थी को मैं ओफिस गई ओफिस के बाद वहाँ से कार ले और चलिया आई तो कि लेशा इतना बोलके नीधी को पूछती है क्यों कोई प्राब्लम मुई है क्यों तो नीधी लीशा को हक करते हैं मैं तुम्हें कुछ बताना शाहती हूं बहुत जाफ इंपोरटेंट है तो लीशा बो बोलो ऐसे बोल कि जो लीशा रहती है वो निदी की तरफ देक रही होती है अजो है काहिस देखते हैं कि इसका के पिसुट में क्या होता है क्या निदी सारी चीज डीसा को बताएगी और इस सारी चेजह जानकर ली सा क्या रियक्ट करेगी यह सब जानना बहुंद जादा दिल्चस्पोगा सो आग हिस्टोरिम बने रहने के लिए आप सब को पता है क्या करना पड़ीगा ओके दिन तैंक्स सो माच और पाय अपना ध्यार रखेगा